गर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं और मुझे तो गर्मियाँ बहुत ही पसंद है, क्योंकि गर्मियों में ठंडी ठंडी icecream खाने का बहुत ही मज़ा आता है। तो चलिए आज घर पे ही icecream बनाते हैं, जो बहुत ही क्रीमी, बहुत ही स्मूथ और बहुत ही टेस्टी होगी। इसमें हमें बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स चाहिए और ये फटाफट से बन भी जाएगी और टेस्ट में बहुत ही लाजवाब होगी। तो यहाँ पे icecream बनाने के लिए हमें चाहिए फुल फैट दूध। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन 500 सौ जितना दूध ले लिया है और दूध को निकाल लिया है पैन में। पैन में दूध को हम गर्म करने के लिए रख देंगे। दूध जब तक गर्म हो रहा है तब तक मैं फ्रिज से निकाल के लेके आ रही हूँ मिल्क पाउडर, क्योंकि मिल्क पाउडर से ये जो हमारी icecream है क्रीमी बनेगी, तो मिल्क पाउडर बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन चार चम्मच जितना मिल्क पाउडर ले लिया है और एक कटोरी में उसे निकाल लिया है। और अब इसके अंदर डाल देंगे दो से तीन चम्मच जितना दूध। बीच बीच में हमें दूध को भी चलाते रहना है। तो चलिए मिल्क पाउडर के अंदर मैंने दो से तीन चम्मच जितना दूध डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके अंदर बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। और अब इसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच भर के कस्टर्ड पाउडर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये हमारा मिक्सचर एकदम रेडी है और यहाँ पे दूध भी हमारा अच्छा खासा उबल गया है। और अब इसके अंदर डाल देंगे जो मिक्सचर हमने रेडी किया है मिल्क पाउडर और कस्टर्ड पाउडर वाला, वो इसके अंदर डाल देना है और तुरंत इसे मिक्स कर लेना है। अगर आप इसे तुरंत नहीं मिक्स करोगे तो इसके अंदर लम्स पड़ सकते हैं, तो तुरंत ही इसे मिक्स कर दीजिए। और अब फिर से इसे अच्छे से उबालना है जब तक कि दूध गाढ़ा ना हो जाए। तो इसे तकरीबन हमें पाँच से सात मिनट के लिए उबालना पड़ेगा, क्योंकि इसे हमें एकदम गाढ़ा बनाना है। दूध थोड़ा गाढ़ा हो जाए फिर उसके अंदर डालेंगे Thandai मसाला। तो आज हम ठंडाई फ्लेवर वाली icecream बना रहे हैं, तो इसके अंदर मैं Thandai मसाला डाल रही हूँ। Thandai Masala recipe लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो आप वहाँ जाके देख सकते हो कि ये मसाला कैसे बनाना है। और अगर आपको ये मसाला नहीं यूज़ करना है, आप कोई और फ्लेवर बनाना चाहते हो तो आप इसके अंदर वो भी ऐड कर सकते हो। आपको अगर इलायची फ्लेवर पसंद है या फिर कोई और फ्लेवर पसंद है तो आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे मैंने Thandai मसाला तीन चम्मच यूज़ किया है और तीन चम्मच मैंने इसके अंदर मिश्री डाल दी है। आप मिश्री की जगह शक्कर भी यूज़ कर सकते हो। चलिए अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये देखिए इतना गाढ़ा होने तक हमें इसे पकाना है। तो हमारा जो मिक्सचर है वो अच्छे से गाढ़ा हो चुका है और अब गैस की फ्लेम को हमें ऑफ कर लेना है। और अब ये जो मिक्सचर है इसे हम निकाल लेंगे एक बोल में और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। मिक्सचर एकदम रूम टेम्परेचर पे आ जाए उसके बाद उसे रख देना है फ्रिज या फिर फ्रीज़र में। इसे हमें और ठंडा करना है, इसीलिए हमें फ्रिज या फिर इसे फ्रीज़र में रखना होगा। तो मैंने इसे रख दिया है फ्रीज़र में आधे घंटे के लिए, क्योंकि ये फटाफट से फ्रीज़र में ठंडा हो जाता है। तो चलिए आधा घंटा हो चुका है और फ्रीज़र में से मैंने ये जो मिक्सचर है वो निकाल लिया है। और अब हमें ज़रूरत पड़ेगी फ्रेश क्रीम और कंडेंस मिल्क की। तो फ्रेश क्रीम अगर आपके पास नहीं है तो आप घर पे जो दूध के ऊपर मलाई जमती है उसका भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन वो मलाई ठंडी होनी चाहिए। और यहाँ पे मैंने ले लिया है कंडेंस मिल्क और इसे मैंने खोल लिया है। तो ये देखिए टिन अगर आपको खोलने में मुश्किल ही होती है तो इस तरह आप इसे इजीली खोल सकते हो।
तो कंडेंस मिल्क यहाँ पे मैंने ले लिया है आधा कप जितना और आधा कप हम ले लेंगे फ्रेश क्रीम। फ्रेश क्रीम और कंडेंस मिल्क दोनों को हम डाल देंगे मिक्सचर के अंदर और अब इसे हमें फेंट लेना है। अगर आपके पास बीटर है तो ठीक है, अगर आपके पास इस तरह का बीटर नहीं है तो आप इसे मिक्सचर जार में डाल के मिक्सचर में भी चला सकते हो। इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से चला लेना है ताकि सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए और जो हमारा मिक्सचर है वो एकदम फ्लफी और एकदम लाइट हो जाए। तो चलिए यहाँ पे दो से तीन मिनट के लिए मैंने इसे चला लिया है और आप देख सकते हो कि सब कुछ अच्छे से मिक्स हो गया है और हमारा जो मिक्सचर है वो एकदम लाइट और फ्लफी एकदम क्रीमी हो गया है। चलिए अब इसे जमाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है एक ग्लास और एक डिब्बा ले लिया है, जो icecream का डिब्बा आता है वो ले लिया है। और अब जो हमने मिक्सचर रेडी किया है उसे और टेस्टी बनाने के लिए, उसे थोड़ा सा क्रंच देने के लिए इसके अंदर मैंने डाल दिए हैं थोड़े से ड्राई फ्रूट। ड्राई फ्रूट एकदम चॉप करके मैंने लिए हैं और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा मिक्सचर कितना क्रीमी और कितना सॉफ्ट बना है। तो हमारी icecream भी एकदम सॉफ्ट एंड क्रीमी बनेगी। चलिए ग्लास में थोड़ा सा मिक्सचर मैंने भर दिया है और जो बाकी बचा है वो मैं icecream के डिब्बे में भर दूंगी। आपके पास जो भी कंटेनर जो भी हो उसके अंदर आप भर सकते हो। तो मेरे पास यही था तो मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अगर आप कोई और कंटेनर में भर रहे हो तो ऊपर से उसे थोड़ा सा पैक कर लीजिए। पॉलीथीन या फिर एल्यूमिनियम फॉइल से आप उसे रैप कर सकते हो। चलिए अब जो डिब्बे वाले icecream है उसके ऊपर मैंने डाल दिए हैं थोड़े से ड्राई फ्रूट और थोड़े से रोज पेटल्स ताकि देखने में बहुत ही बढ़िया लगे। और अब इसे बंद कर लेंगे। अगर आप इस तरह का कोई डिब्बा या फिर कंटेनर यूज कर रहे हो तो वो एयर टाइट हो, वो ध्यान रखिएगा, वरना जो हमारी icecream है उसके अंदर आइस क्रिस्टल भी बन सकते हैं। और अब ग्लास के ऊपर मैंने लगा लिया है एल्यूमिनियम फॉइल और अब इसे रख देंगे फ्रीजर में आठ से दस घंटे के लिए जमने के लिए। इसे आप ओवरनाइट भी रख सकते हो। तो मैंने इसे ओवरनाइट के लिए रख दिया है सेट होने के लिए। तो चलिए दूसरा दिन हो चुका है और दोनों आइसक्रीम्स को मैंने निकाल लिया है फ्रीज़र से। इसे हमें थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पे आने देना होगा, तभी अच्छे से निकल पाएगी। icecream जब तक रूम टेम्परेचर पे आ रही है तब तक हम निकाल लेते हैं बोल जिसके अंदर हम इसे सर्व करेंगे। तो ये जो बोल है मुझे मिले थे गिफ्ट में, तो आज मैं इसका फर्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ। तो ये बोल मुझे पर्सनली बहुत ही पसंद है, देखने में बहुत ही रॉयल लुक आता है। तो आज मैंने इसे फर्स्ट टाइम निकाला है। तो इसे सबसे पहले हमें क्लीन करना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए अब इसे अनबॉक्स करते हैं और इसे साफ़ कर लेते हैं एकदम क्लीन पानी से। ये मेरे पास दो का सेट है, दो बोल है, दो चम्मच है और एक छोटी सी ट्रे है। तो चलिए अब इन सबको अच्छे से वॉश कर लेते हैं। आज जो हमने icecream बनाई है उसके साथ ये बोल बहुत ही अच्छे से जाएंगे क्योंकि जो हमारी icecream है वो भी इतनी ही रिच बनने वाली है। तो इसके लिए इतने रिच बोल बहुत ही परफेक्ट रहेंगे। तो चलिए साफ सफाई भी हो गई है और ये जो हमारी icecream है वो भी अच्छे से रूम टेम्परेचर पे आ गई है। और अब इसे निकाल लेते हैं बोल में। देखने में कितनी बढ़िया लग रही है, बहुत ही अच्छे से सेट हो गई है।
तो चलिए अब इसका एक स्कूप निकाल लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि कितनी क्रीमी और कितनी सॉफ्ट icecream बन के रेडी है। इसके अंदर बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल नहीं जमे हैं। जैसे हम मार्केट से icecream लाते हैं, वैसे ही icecream बन करके रेडी है। तो चलिए दोनों बोल में इसे मैंने सर्व कर लिया है और अब इसके ऊपर डाल देंगे थोड़े से और ड्राई फ्रूट्स और थोड़े से रोज़ पेटल्स ताकि देखने में बहुत ही बढ़िया लगे। ये icecream देख के सबको लगेगा कि ये icecream तो मार्केट से लाई हुई है, लेकिन ये icecream हमने घर पे बनाई है। तो ये लीजिए, homemade icecream एकदम रेडी है। Thandai फ्लेवर वाली icecream बहुत ही रिच लगती है। आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई करिएगा, डेफिनेटली आप इसे बार बार ट्राई करोगे। और अगर आपको कोई और फ्लेवर चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हो, तो मैं वो भी फ्लेवर ट्राई करूँगी। तो चलिए अब icecream को हम टेस्ट करते हैं कि टेस्ट में कैसी लगती है। तो ये देखिए, आपको मैं इसे दिखाती हूँ कितनी क्रीमी हमारी icecream बन के रेडी है। थोड़ी सी पिघल गई है क्योंकि कब से बाहर है, लेकिन टेस्ट में बहुत ही बढ़िया है। बिल्कुल भी इसके अंदर आइस क्रिस्टल नहीं है और बहुत ही क्रीमी और बहुत ही सॉफ्ट icecream बन करके रेडी है। चलिए अब इसे टेस्ट करते हैं। मुझे तो ये icecream बहुत ही अच्छी लगी। इसे मैं टेन आउट ऑफ़ टेन दूंगी। मैं अपने आप को मार्क्स नहीं दे रही हूँ, मैं इस icecream को मार्क्स दे रही हूँ क्योंकि मुझे तो ये टेस्ट बहुत ही अच्छा लगा। मेरे बच्चों को भी ये फ्लेवर बहुत ही पसंद आया है, तो आप भी ज़रूर से इसे एक बार ट्राई करिएगा। गर्मियों के मज़े दुगने हो जाते हैं जब इस तरह की icecream हमें मिल जाती है। तो अब मार्केट से icecream लाना बंद और घर पे बनाना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि घर पे बनी icecream ही बेस्ट होती है क्योंकि इसे हमने अपने हाथों से बनाया होता है। तो चलिए अब जो ग्लास वाली icecream है इसे भी हम डिमोल्ड कर लेते हैं, उसे भी हम निकाल लेते हैं। तो इसे निकालने के लिए मैंने ले लिया है बोल में थोड़ा सा पानी और ये जो ग्लास है उसे मैं रख दूंगी पानी के अंदर। सिर्फ आधे मिनट के लिए ही हमें इसे रखना है, थर्टी सेकेंड के लिए रखेंगे। और अब इसे जो प्लेट है उसके ऊपर उल्टा कर देंगे और ऊपर से इस तरह थपथपाएंगे तो ये icecream इजीली निकल जाएगी। और अब इसे पीसेस में कट कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही इजीली ये कट हो जाती है। और अब इसे भी हम ड्राई फ्रूट और रोज़ पेटल से गार्निश कर लेंगे। तो ये लीजिए, बिना मोल्ड ग्लास में भी आप इसे एकदम आसानी से बना सकते हो। ग्लास में भी ये icecream एकदम परफेक्ट बन के रेडी है। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ एक कमेंट और एक लाइक ज़रूर करिए। तो चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।